नमस्कार friends, Help Of Stock Market में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। जैसा हम सभी जानते हैं कि इस चैनल के माध्यम से हम लोग लर्निंग कर रहे हैं, स्टॉक मार्केट के बारे में सीख रहे हैं और आज एक बहुत ही बेहतर कॉन्सेप्ट सीखने वाले हैं SIP के बारे में। जैसा आपने थंबनेल में देख रखा होगा कि अगर आप SIP कर रहे हैं तो आज से बंद कर दो, क्योंकि आज मैं आपको एक नया तरीका बताने वाला हूँ SIP का। वो क्या है तरीका, आइए यहाँ पर देखते हैं। ये तरीका है, अगर आप एक ओवरव्यू देख लीजिएगा यहाँ से, अगर आप एक नॉर्मल SIP कर रहे हैं टेन थाउजेंड रुपये का पर मंथ के हिसाब से, जैसा आप देख सकते हैं, उसके अकॉर्डिंग अगर हम ये 20 साल, मैंने क्या किया, 20 साल के लिए SIP रखा हुआ है। आप चाहें तो 10 साल का भी कर सकते हैं, 5 साल का भी कर सकते हैं, 1 साल भी कर सकते हैं, वो डिपेंड करेगा आपके ऊपर। मैंने यहाँ पर 20 साल के लिए रखा, 10,000 पर मंथ के हिसाब से मुझे एनुअल रिटर्न्स ये मिल रहा है। एंड 20 साल के बाद जो मेरे पास जो पैसा बन रहा है, इस कंपाउंड एनुअल ग्रोथ के हिसाब से वो 1.59 सीआर बन रहा है। और जो मेथड आज मैं आपको बताने वाला हूँ, सेम ईयर के लिए सेम अमाउंट के साथ वो कितना बड़ा इंपैक्ट डाल सकता है वो आप यहाँ से देख सकते हैं। यहाँ टोटल अमाउंट बन रहा था 1.59 सीआर और सेम अमाउंट में जो SIP का मैं प्रोसेस बताने वाला हूँ वहां बन रहा है 2.46 सीआर। अप्रोक्सीमेट कह सकते हैं कि लगभग लगभग यहाँ पर 80 लाख रुपए हमें ज़्यादा बन सकता है अगर हम इस तरीके से, इस मेथड से SIP करें। तो समझना है कैसे, आइए एक एक स्टेप बाय स्टेप चीज़ें सीखने का प्रयास करते हैं। तो जैसा मैंने लिखा है, why should not invest normal SIP mutual fund। एक नॉर्मल SIP अगर आप कर रहे हैं तो क्यों नहीं हमें करना चाहिए एक नॉर्मल SIP, और कौन सा वो तरीका है जिससे हमें बेहतर रिटर्न्स मिल सकते हैं। जैसे यहां से आप देख सकते हैं कि 88% जो म्यूचुअल फंड्स हैं वो फेल हुए हैं, उन्होंने बीट नहीं कर पाया अपने बेंचमार्क को। बेंचमार्क लाइक, uh, इंडेक्स कह सकते हैं या उनसे रिलेटेड जो बेंचमार्क क्राइटेरिया उनको ये बीट नहीं कर पाया। तो इसलिए 88% यानी कि 88% जो लार्ज कैप म्यूचुअल फंड्स हैं वो फेल हो गए, यानी कि उससे बेहतर हम कहीं अपने बेंचमार्क, अ, कैटेगरी कंपनीज में इन्वेस्टमेंट कर सकते थे तो उनसे में ज़्यादा बेहतर इन्वेस्टमेंट हो सकता था। दूसरा तरीका, डेट सिलेक्शन फॉर SIP, एक बेहतर डेट हम सेलेक्ट कर सकते हैं SIP के लिए, और इसका भी एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट हमें देखने को मिलता है कि हमारे लिए, अ, कौन सा डेट हम सेलेक्ट करें जो हमारे लिए बेहतर हो सकता है SIP का। क्योंकि मंथली वाइज तो आप ये कह सकते हो कि सर कोई भी मंथ की डेट सेलेक्ट कर सकता हूँ, उसमें से डेट का क्या मायने हो सकते हैं उसको भी समझाएंगे। बट वीडियो पसंद आए दिल से लाइक करिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक हमें बहुत मोटिवेट करेगा। यहाँ से समझिए, अनलकली जैसे एक रिपोर्ट में हमें दिखाया गया है कि 88% जो म्यूचुअल फंड्स हैं वो फेल हो गए अपने बेंचमार्क कैटेगरी को, अ, ना बीट करके 7 इयर्स में, यानी कि पिछले 7 साल का जो डेटा निकल के आया उसमें से 88% जो लार्ज कैप म्यूचुअल फंड्स हैं वो फेल हो गए क्योंकि उन्होंने अपने बेंचमार्क कैटेगरी को, अ, बीट नहीं कर पाया। ये ईटी मनी की रिपोर्ट है, आप यहाँ से देख सकते हो। एंड, अ, यहाँ से आप देख सकते हैं, अब चीज़ें समझने का एक, अ, बे देखिएगा और बहुत अच्छी तरीके से हम समझाने का प्रयास करेंगे। और इस मेथड से आपको भी अपनी SIP अगर आप कर रहे हैं तो अपनी SIP को भी आप मॉडिफाई कर सकते हैं या न्यू SIP plan कर सकते हैं। तो इस मेथड से आप अपनी SIP को प्लान कर सकते हैं, राइट। तो इस तरीके को, अ, एक बार ज़रूर देखेंगे इस तरीके को।
जैसा मैंने आपके सामने ये पूरा लाइव डेटा रखा हुआ है, इस डेटा को हो सकता है आपको विजुअल ना हो, मैं कोशिश करूँगा कि और ये थोड़ा सा डेटा आपके लिए विजुअल हो पाए। इस डेटा को आप देखिएगा, थोड़ा सा मैं जूम कर लेता हूँ इस डेटा को ताकि आप इस चीज़ को और अच्छी तरीके से देख पाएँ। देखिए मे बी इतना ही रहेगा। हाँ, अब ये इस डेटा को देखो, यहाँ पर पिछले सात साल का मैंने डेटा रखा हुआ है और इस डेटा को एक चीज़ देखने से आपको भी पता चलेगा और मुझे भी पता चल रहा है, और इसीलिए मैं आपके सामने ये डेटा डिस्कस कर रहा हूँ। आज हम मान लो कि एक Mutual fund कर रहे हैं, किसी भी आ, फंड के अकॉर्डिंग Mutual fund हम इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। अब ये लोग जो जिन लोगों ने ये फंड्स बनाए, जो फंड मैनेजर्स रहे, जो कंपनीज मैनेजर रहे, उन लोगों ने ये फंड को लॉन्च किया। लेकिन इस ये तो बहुत ज़्यादा कह सकते हैं हाईली एजुकेटेड, हाईली मार्केट के जानकार लोग थे जिन्होंने ये फंड्स डिज़ाइन किए। अब इनके फंड डिज़ाइन में ही हम पैसे डाल रहे हैं, क्योंकि मान लो थोड़ी देर के लिए एक, एक फंड ले लेते हैं, एक्सिस ब्लू चिप फंड्स है ये। अब एक्सिस में जो फंड मैनेजर होंगे, एक्सिस एक बहुत बड़ा ब्रांड, एक बहुत बड़ा कह सकते हैं, आ, उसमें इन्होंने एक फंड बनाया था ब्लू चिप फंड्स के नाम से। तो इन लोगों ने इस फंड के अंदर लोगों से कहा कि आप इन्वेस्टमेंट करिए, हम आपके पैसों को ग्रो करेंगे। लेकिन इस फंड ने भी जो returns दिए, वो आप returns देख सकते हैं कि इस फंड ने जो रिटर्न दिए हैं वो returns हमें दिए हैं 13.88%। यानी कि अगर इसके कंपेयर में हम इस फंड के बेंच मार्क को देखें, बेंच मार्क को, तो उसने 14.7% के returns दिए, बट इस फंड ने हमें 13.88%, लगभग लगभग एक परसेंट का हमें डिफरेंस देखने को मिला। अब समझिए, अब हम कैसे इनको बीट कर सकते हैं जब हाईली एजुकेटेड, हाईली मार्केट के जानकार लोग वो अपने बेंचमार्क को डिफीट नहीं कर पा रहे हैं, तो फिर हम कौन खेत की मूली हैं कि हम इनको बीट कर सकते हैं, क्योंकि हम तो इनके बनाए रास्ते पे चल रहे हैं, इनके खुद के फंड में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। जब ये फ्लॉप हो रहे हैं तो हम तो और ज़्यादा फ्लॉप हो सकते हैं। तो इसीलिए आज मैं आपको थोड़ा सा अदर वे बताने वाला हूँ कि इनसे भी बेहतर हम एक्सप्लेन कर सकते हैं और इनसे भी बेहतर इनके फंड के अंदर इन्वेस्टमेंट करके अच्छा returns ले सकते हैं। अब आप कहोगे ये कैसे हो सकता है? ये पॉसिबल है और इसी को तो हम डिस्कस करने वाले हैं। तो ये कुछ फंड्स हैं जिनको आप देख सकते हैं, जैसे ग्रो लार्ज फंड है, इसमें आप thirteen eleven point three three percent return, इसके बेंचमार्क में देखेंगे fourteen point three three percent, लगभग एक परसेंट का इधर भी डिफरेंस देखने को मिला। तो ऐसे कई सारी इन्वेस्टमेंट कंपनीज हैं जो फंड्स हैं, उनका पूरा डेटा दिखा है। इस डेटा को आप देख लीजिए, अगर आप चाहोगे तो ये वाला पीडीएफ मैं आपको Telegram चैनल पर भी डाल दूंगा। आप काम करिएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram चैनल का लिंक है, उसको आप ज्वाइन कर लो, जहां पर ऐसी बहुत सारी चीज़ें आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मटेरियल मिलता रहता है और उसमें कई सारी एजुकेशन चीज़ें आपको प्रोवाइड होंगी, तो वहां से आप देख सकते हैं। अब, अब हम लोग आते हैं ना कि अगर हमें Mutual fund करनी है, मान लो इनके फंड के अंदर हमें Mutual fund करना है, तो हम कैसे अच्छे returns बना सकते हैं। ये डेटा है, ये हो सकता है कि आपको विजुअल डेटा ना हो क्योंकि बहुत सारा डेटा है। और जैसा मैंने अभी राइट now आपसे कहा कि हम लोग 20 साल के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं और 20 साल में कितने मंथ होंगे? 240 मंथ होंगे।
ठीक है, क्योंकि एक साल में 12 मंथ, ऐसे 20 साल के अंदर 240 मंथ होंगे और 240 मंथ के अंदर हम पर मंथ, यानी कि हम पर मंथ कितना इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, दस हजार रुपए का पर मंथ इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। एज एग्जांपल मान लेते हैं, अब डिपेंड करेगा आपके ऊपर, आप वो, हो सकता है एक हज़ार पाँच सौ सौ रुपये, जैसा आपके ऊपर कैपेसिटी है, अपनी रिस्क कन्वीनियंस के हिसाब से आप अपना डिसाइड कर सकते हैं। अब यहां पर देखो returns कैसे बनता है। First SIP, first SIP जो हम काटेंगे, मान लो हमने आज एक SIP काटा और हमारा लक्ष्य है कि हम 20 साल तक SIP को रखें, तो फर्स्ट SIP हमारे कितने मंथ के लिए रहने वाली है, यानी कि 240 मंथ, क्योंकि हमने, मेरा लक्ष्य क्या है 20 साल का है और 20 साल में 240 मंथ है, जो मेरा फर्स्ट SIP होगा वो 240 मंथ रहेगा, राइट, 240 मंथ रहने वाला है। और इस 240 मंथ में हमने यहां से जस्ट लाइक अभी देखा कि यहां से देख लो कि हम दस हजार रुपए का इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं और एक कंपाउंड एनुअल ग्रोथ यानी कि सी ए जी आर, जिसको हम कंपाउंड एनुअल ग्रोथ कह सकते हैं, ये हमारे लिए 50, हम यहां से रखते हैं कि 15.37% का ये हमारे लिए returns दिया है, जो अभी लार्ज कैप कैटेगरी कंपनीज ने दिया है। यानी कि हमने ये डिसाइड कर लिया कि ये कुछ फंड है और इस फंड में ये हमें returns मिलने वाला, अजम्पशन कर लिया कि एनुअल कंपाउंड ग्रोथ हमें ये मिलने वाली है। अब यहां पर दस हजार का, क्योंकि ये हमें ईयरली मिलने वाला है, यानी कि 12 मंथ में मिलने वाला है ये returns, तो हम एक मंथ का अगर returns निकालें तो वन पॉइंट अगर आप देखोगे तो one point one nine eight percent हमें पर मंथ का मिलने वाला है। मोटा मोटा मान लेते हैं कि 1.2% का हमें returns मिलने वाला है एक मंथ का। इसके अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो हमारा दस हजार का अमाउंट 240 मंथ के अंदर लगभग लगभग आप देखेंगे यहां से तो एक लाख चौहत्तर हजार दो सौ छियासी रुपए बन रहा है, क्योंकि सबसे बड़ा इन्वेस्टमेंट तो यही रहेगा। फर्स्ट SIP 240 मंथ तक रहने वाली है, तो अगर हमें returns यही मिल रहा है 15.37% का एनुअल ग्रोथ हमें मिल रहा है, तो 240 मंथ में दस हजार रुपए का हमारा अमाउंट बनने वाला है, एक लाख चौहत्तर हजार रुपए प्लस बनने वाला। ऐसे ही जितने अमाउंट हमारा धीरे धीरे नीचे आता चला जाएगा, क्योंकि हमारा 240 का था, फिर 200, अ, 239 मंथ्स होंगे, तो इस तरीके से हमारा जो अमाउंट बन रहा है वो टोटल अमाउंट हमने अभी देखा था कितना अमाउंट बन रहा था, 1.59 सीआर अमाउंट बन रहा था, जो हमारे कंपाउंड एनुअल ग्रोथ के हिसाब से बन रहा था। ये हमने जस्ट अभी देखा था इस पीडीएफ के अंदर, मैं आपको दिखाता हूँ। इस पीडीएफ में हमने देखा था कि ये नॉर्मल SIP से मेरा अमाउंट बन रहा था, जो मैंने आपको अभी राइट now उधर दिखाया। अब देखो इसको भी मॉडिफाई किया जा सकता है, वही मैं आपको बताने वाला हूं। ये आप देख सकते हैं कि मैक्सिमाइज SIP returns कैसे लिए जा सकते हैं। अभी हमने देखा कि हमें नहीं पता ना कि कौन सा फंड कितना returns देना, हमें नहीं पता कि इसका फंड मैनेजर कौन है, हमने सिर्फ इतना पता ना कि इस फंड का सबसे बड़ा एक लार्ज कैप, लार्ज कैप या कह सकते हैं फंड हाउस है, सबसे बड़ा फंड हाउस है जिसका मार्केट कैप बहुत बड़ा है, जिसमें लोगों ने बहुत ज्यादा पैसा लगा, सीधी सी बात है, हमें ये पता। अब यहां से देखो थोड़ा सा एग्जांपल दिया गया है कि इक्विटी के अंदर लार्ज कैप फंड में अभी तक जितने भी लार्ज कैप फंड है उनका ये कुछ वैल्यूएशन बन रहा है, तीन लाख अस्सी हजार करोड़ के आसपास का वैल्यूएशन बन रहा है टोटल लार्ज कैप फंड, जिसने returns दिए हैं पीए यानी कि यहां से देख सकते हैं 18% के returns दिए हैं पर ईयर। हमें इसने क्या दिए, एटी, 18% के returns दिए, यानी कि 18% के returns दे रहे हैं। हमने से इसमें एक फंड निप्पॉन इंडिया है, कई सारे इन्वेस्टर हैं, एच डी एफ सी का है, हमें नहीं पता, हमने एक फंड ले लिया, that suppose मान लो कि हमने आईसीआईसीआई प्रू ब्लू चिप ले लिया, एक फंड सिलेक्ट कर लिया अपने लिए। सिर्फ हमने ये देखा कि इसका फंड साइज बड़ा है जो 66,200 करोड़ के आसपास, और इसने returns हमें बनाकर दिए हैं 20% पर एनम returns दे रहा है। अट्ठा जो हमारा टोटल लार्ज कैप दे रहा है वो 18% के returns दे रहा है पर एनम, लेकिन हमने जो सेलेक्ट किया वो 20% के returns दे रहा है पर एनम, समझना। अब हम जो SIP हमने यहां पर सिलेक्ट कर लिया, आईसीआईसीआई प्रू का हमने सिलेक्ट कर लिया, ब्लू चिप कंपनी मान लो ये हमने सिलेक्ट कर लिया, जिसने हमें 20% के returns दिए। समझना, बहुत अच्छी बात मैं बता रहा हूं आज, इस चीज को समझने का प्रयास करेगा। हमारा फंड सेलेक्ट हो गया, हमने यहां से अमाउंट भी सिलेक्ट कर लिया कि हम पर मंथ दस हजार रुपए इन्वेस्टमेंट करने वाले हैं। अब हम यहां पर कहते हैं ना कि यार हम दस हजार रुपए एक साथ इन्वेस्टमेंट ना करें, क्योंकि अभी हमने यही चीज देखा कि दस हजार में इन्वेस्टमेंट कर रहे थे तो हमारा अमाउंट बन रहा था one point five nine C R, और हमें अपनी कैप-, अ, जो फंड साइज है उसको इंक्रीज करना है, यानी कि हम इसको कैसे और मैक्सिमाइज कर सकते हैं। इसलिए हम कहते हैं कि यार हम ना यहां पर आठ हजार रुपए पर मंथ डालेंगे, दो हजार रुपए हम अपने पास रख लेंगे सेव। अब आप कहोगे कि अभी तो हम दस हजार की बात कर रहे हैं, अभी आठ हजार की बात कर रहे हैं, क्या बात है? समझना तो यही है, हम आठ हजार रुपए उसी फंड के अंदर डाल रहे हैं, दो हजार हमने यहां से बचा रखा फंड। हमने क्यों बचाया वो मैं आगे बताने वाला हूं। यहां पर हमने लार्ज कैप देखा कि इसने returns कितने दिए थे टोटल 18% के। हम ये वाले returns नहीं देख रहे हैं, ये वाले returns नहीं देख रहे हैं जो हमने फंड सेलेक्ट किया, हम 18% का returns ले रहे हैं। लार्ज कैप ने 18% दिए, पिछले पांच साल के अंदर जो returns दिए वो 18% के returns दिए। अब इसका सीएजीआर पिछले 10 साल का हमने निकाला तो लगभग 12 से 13% के returns निकल के आ रहे हैं, यानी कि 12 से 13% के returns निकल के आ रहे हैं। जो हमने फंड सेलेक्ट किया था वो ये किया आईसीआईसीआई प्रू ब्लू चिप, इसने पिछले पांच साल में 21% के returns दिए, 20% 21% के returns. इसका 10 साल का जो सीएजीआर निकल के आ रहा है वो निकल के आ रहा है 15.37% जो हमने सेलेक्ट किया था अभी पीछे कि उस फंड के हिसाब से हमने फंड लगाया हुआ है। अब यहां पर देखो हमारा फंड जो returns हमें दे रहा है वो 15.37% के returns दे रहा है। हमने 8000 का SIP पर मंथ यहां पर स्टार्ट कर दिया। अब हमारी जो strategy है वो देखो, strategy फॉर SIP, हमें जब मार्केट के अंदर इन्वेस्टमेंट करना है, आठ हज़ार रुपए तो हमने एक डेट सेलेक्ट कर लिया और हमेशा कोशिश करिएगा कि हम 20 तारीख के बाद, प्रति महीने 20 तारीख के बाद हम कोई भी डेट सेलेक्ट करें और कोशिश ये होना चाहिए कि 25 के बाद ही सिलेक्ट करें, क्योंकि मंथ क्लोजिंग होता है तो उधर लोग प्रॉफिट बुक करना सोचते हैं कि उनका, कई सारे लोग होते हैं ना कि मंथली काम करते हैं, मंथली लाइक मान लो कि उनका एक डिसाइड होता है कि नहीं कि मंथली मुझे ये बजट बनाना है, मान लो कि एक लाख रुपए या दस लाख रुपए मैंने एक महीने में कितना कमाया, तो अक्सर लोग क्या करते हैं मंथ में, मंथ एंड की तरफ अपना प्रॉफिट बुक करना स्टार्ट करते हैं। ये मतलब सत्य है। आप भी सोचते होंगे कि यार इस महीने कितना मैंने प्रॉफिट किया, आप चाहे ऑप्शन ट्रेडिंग कर रहे हो कुछ भी कर रहे हो तो आप भी टेली कर रहे होंगे और आप भी चाहोगे कि यार अगले महीने मुझे नहीं पता जो मिल रहा है इस महीने निपटाओ, अगले महीने अगले देखेंगे। तो कोशिश क्या होना चाहिए कि 20 तारीख या 25 तारीख के बाद हम अपनी SIP की कोई डेट सेलेक्ट करें। जो मैंने फर्स्ट पीडीएफ उसमें कहा था कि आपको एक डेट सेलेक्ट करनी, तो कोशिश ये वाली होना चाहिए। अब हमारी SIP की strategy जो मैंने अभी कह रहा हूँ कि हमने आठ हज़ार रुपये तो इधर डाल ही दिया, अब दो हज़ार जो मेरा रेस्ट अमाउंट बचा है हम तब इन्वेस्टमेंट करेंगे जब हमें मार्केट के अंदर करेक्शन दिखेगा। यानी कि आप सभी को पता है, ये चार्ट देख रहा होगा, हर महीने में एक दो दिन ऐसे जरूर आते हैं जिस दिन मार्केट फॉल होता है या लगातार दो दो तीन दिन मार्केट में फॉल आता है। मैं मानता हूं कि आप लोग ये कह सकते हो कि एक मंथ के अंदर कोई फॉल नहीं आया, मान लो मार्केट के अंदर गिरावट नहीं आई, मार्केट सीधा मान लो एक महीने में दो परसेंट ऊपर चला गया, तीन परसेंट ऊपर चला गया। अब तो आप कहोगे सर मेरा तो नुकसान हो गया, अभी तो मैं दस हज़ार लगा रहा था, अभी आठ ही परसेंट का मुझे रिटर्न, आठ ही हज़ार का रिटर्न्स मिलेगा। तो हम क्या करेंगे, जो दो हज़ार का हमारा अमाउंट बचा है हम उसको होल्ड कर लेंगे। हम क्या करेंगे, उसको रोक लेंगे। अगले मंथ क्या करेंगे, अगले मंथ भी तो करेक्शन आएगा, अगले मंथ तो करेक्शन आ सकता है। मान लो कि अगले मंथ भी करेक्शन नहीं आया और ये एक परसेंट मार्केट और ऊपर चला गया, हमारे फिर होल्ड कर लिया दो हज़ार, यानी कि टोटल दो हज़ार, दो हज़ार, चार हज़ार हमारे पास अमाउंट होल्ड हो गया। किसी दिन तो आएगा ही दो परसेंट तीन परसेंट का कभी तो महीने के अंदर करेक्शन आएगा। उस महीने में हमने जो रेस्ट अमाउंट रखा था वो सारा का सारा लगा देंगे। अब वो फंड लगाने से हमें फायदा क्या होगा, एक तो हमारा ये अमाउंट था ही, दूसरा अमाउंट हमने गिरने वाले मार्केट पे लगाया, जैसे अब ये रिकवरी करेगा। और ये strategy क्या है, आपको आरएसआई वाला यूज करना है। और मैं हमेशा कहता हूं ना कि RSI plus M A forty four वाला जो strategy है, अब उधर कहीं देखो कि जब मार्केट जिस दिन आपको लगे कि आज मार्केट सबसे ज्यादा आपकी SIP गिरी है, जिस दिन आपको लगे उसी दिन आप उठा लेना माल, उसी दिन आपको उठाना जिस दिन आपको लगे कि महीने में ये सबसे बड़ी गिरावट है। आप उस दिन, अब लोग कह सकते हैं कि ये मुझे कैसे पता आज ही गिरावट है, कल भी तो हो सकती गिरावट। तो भैया हमारे पास अमाउंट दो हज़ार है, हम उस दिन अमाउंट लगा देंगे जिस दिन हमें लगेगा कि ये मेरे लिए गिरावट हो सकती है। सीधी सी बात, ये एक फंड है। अब यहां से returns क्या हो सकता है, जिस दिन मार्केट करेक्शन देगा उस दिन हम यहाँ पर अपना फंड लगा देंगे और महीने में देखो कि हो सकता है कि महीने में दो एक परसेंट मार्केट नीचे आए, उस दिन हमें मैक्सिमाइज हमारा जो returns हो सकते हैं कि जो टॉप पे हमने खरीदी थी, जो मेरी SIP की डेट कटी थी उस दिन से और इसके बीच में हो सकता है तीन से चार परसेंट का गैप रह जाए।
returns मिल सकता है। आरएसआई वाली हम अपनी strategy करेंगे तो ये अमाउंट हमारा कंटिन्यू हम इसको करेंगे। तो वही चीज़ नॉर्मल SIP में ये आ रहा था और इधर जो हमने मॉडिफाई किया था कि 8000 और जो रेस्ट अमाउंट हम डाल रहे थे हर गैप अप, गैप डाउन में डाल रहे थे, जब ये मार्केट गैप कर रहा था, जब जब ये गैप कर रहा था मार्केट, हो सकता है कि मार्केट में सिर्फ 0.5 परसेंट की गिरावट हो या मार्केट में दो परसेंट, कभी-कभी तो ऐसा हो गई जैसे अभी करेक्शन चल रहा है मार्केट में दो दो तीन तीन सौ पॉइंट गिर जाता है मार्केट। हमारी SIP अभी पिछले वाले दिन देखा था three point nine two percent गिरी थी, लगभग चार परसेंट की SIP एक दिन में। तो उस दिन मैंने क्या किया, थोड़ा सा माल और खरीद लिया SIP के अंदर, तो हम उस दिन भी SIP खरीद सकते हैं। तो ये फंड है और उसका इंपैक्ट क्या दिखेगा, जहां हमें ये returns मिल रहा था, ये returns मिल रहा था 15.387 परसेंट के returns, वो हमारे मैक्स returns हो सकते हैं इधर 18.37 परसेंट, लगभग तीन परसेंट कह सकते हैं, दो से तीन परसेंट या चार परसेंट का भी हमें डिफरेंस देखने को मिल सकता है ओवरऑल ट्वेंटी इयर्स के अंदर। सिर्फ कितना, दो परसेंट रेस्ट ऑफ अमाउंट का, इतना बड़ा अमाउंट का हमें यहाँ से डिफरेंस देखने को मिल सकता है। जो आप यहाँ से देख सकते हैं SIP में जो हम पैसा लगा रहे थे, मेरा अमाउंट जो इन्वेस्टमेंट होता वो आठ आठ हज़ार के हिसाब से देख सकते हैं, nineteen point two lakh rupees, जिसमें हमने दो दो हज़ार रुपये बीस साल रोका था, वो मेरा four, four point eight lakh rupees था। उसका अमाउंट में अंतर आप देख सकते हो, यहाँ से अमाउंट बनना two point four six C R और ये अमाउंट बन रहा था ये। तो कोशिश क्या होना चाहिए कि एवरी डिप पर हम क्यों कहते हैं, एक्सपर्ट क्यों कहते हैं कि जब मार्केट गिर रहा हो अपॉर्चुनिटी देखो, उस दिन माल खरीदो, क्योंकि जब मार्केट में सब डरे होंगे उस दिन आपके लिए अपॉर्चुनिटी होगा कि मार्केट में आप इन्वेस्टमेंट करो। कल मार्केट ये टेम्परेरी गिरावट है, कल मार्केट फिर ऊपर आएगा। जैसे तीन तारीख में देखा, अभी मार्केट देखा, कल परसों मार्केट गिरा था, कल देखा मार्केट कितना बेहतर गया। तो इस तरीके से अपॉर्चुनिटीज आती रहेंगी मार्केट में। एवरी डिप पर आप SIP या ईटीएफ जैसी चीजें हैं उनको आप कंटिन्यू कर सकते हो और खरीद सकते हो। तो ये कुछ कॉन्सेप्ट था एक मॉडिफाई SIP का जिसको आप कर सकते हो। एक बहुत इंपॉर्टेंट आपको अपडेट देना चाहूंगा, SIP जब भी करो अपनी रिस्क और कन्वीनियंस के हिसाब से करो। आपको जैसे मैंने आज कह दिया ना कि ये वाला SIP बहुत बढ़िया है, या किसी आपके मित्र ने कह दिया, किसी मार्केट जानकर आप इन्फ्लुएंस हो गए कि यार मार्केट ठीक है, आज मेरे अकाउंट में बीस हज़ार डाला है, कल ऐसा कर यार मेरे अकाउंट से ना पाँच हज़ार रुपये काट दे, SIP हम करेंगे पाँच हज़ार का मंथली। पता चला कि आपने दो तीन SIP तो कंटिन्यू कर पाए, उसके बाद आपके पास पैसा नहीं है, आप कंटिन्यू नहीं कर पा रहे हैं। और वो चीज़ें यहाँ पर आपको इम्पैक्ट डालेंगे। देखो यहाँ पर ये वाला इम्पैक्ट डालेंगे, क्योंकि पहले SIP 240 मंथ रहने वाली, वो जो returns मिल रहा है ना वो पहले ही दो SIP का मिल रहा है, पहले SIP की सबसे बड़ा उसी हिसाब से returns मिलता चला जाएगा। लास्ट SIP में दो सौ उन्नीस रुपये ही मिल रहा है, एक सौ उन्नीस रुपये मिल रहा है ना एक मंथ के अंदर, क्योंकि 1.97 के हिसाब से हम लोग returns ले रहे हैं। तो ओवरऑल ये चीज़ें आपको डिसाइड करना है। अगर आप 2000 की रिस्क है, आप समझ सकते हैं कि मैं 2000 SIP मंथली कर सकता हूँ, आप ये कोशिश करो कि आप 1000 की SIP करो, लेकिन कंटिन्यू उसको कर पाओ, क्योंकि इससे क्या रहेगा, आपका रिस्क भी नहीं टूटेगा, आप कंटिन्यू अपने SIP कर सकते हो, अपने रिस्क को मैनेजमेंट कर सकते हो। जब आपके पास फिर पैसा हो फिर आप उसको दूसरे SIP में डाल सकते हो। तो इस तरीके से आप SIP को कंटिन्यू कर सकते हो।
आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपने किस में SIP करके रखा और आपको क्या returns मिल रहा है, और बेहतर क्या आप जानना चाहते हैं मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। Thank you for watching, have a great day.